दोस्तों अगर आपका भी 5G phone है और अभी अभी तक 5G service का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, आप यह अभी तक आपने यह सेटिंग नहीं कर पाई है कि किस तरह से 5G को चलाना है, किस तरह से 5G की सेटिंग करना है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप अपने फ़ोन में 5G setting कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि वहाँ पर 5G available है या फिर नहीं जहाँ पर आप रहते हैं। तो पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको एक एक जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूँ, साथ ही पूरा लाइव प्रूफ सेटिंग करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहें, साथ ही चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर, then आपको वहाँ पर दिखाते हैं लाइव प्रोसेस कि किस तरह से हम 5G find करने के लिए सेटिंग करते हैं, कौन कौन से हमको सेटिंग इनेबल करनी है, कौन सी सेटिंग हमको डिसेबल करनी है, जब हमारे फ़ोन में 5G चल पाएगा। तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर, then आपको हम 5G setting करके दिखाते हैं। इसी तरह से आपको भी करनी है तो आप भी अपने 5G service का इस्तेमाल कर पाएंगे बिल्कुल फ्री में। तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो अभी हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। Then इसके लिए सबसे पहले आपको सबसे पहले सेटिंग करना है, आपको सेटिंग में जाना है यहाँ पर। Then setting में जाने के बाद आपको यहाँ पर दो सेटिंग करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पर कनेक्शन में चले जाना है। कनेक्शन में जाने के बाद आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हर फ़ोन की सेटिंग अलग अलग होती है, लेकिन जो मैं सेटिंग कर रहा हूँ यही सेटिंग आपको भी करनी है। यहाँ पर अभी आप देख पा रहे होंगे नेटवर्क मोड में LTE only selected है। तो सिंपली आपको LTE only के बजाय आपको यहाँ पर 5G वाले में ले जाना है। इसके बाद ही आपको यहाँ पर एक्सेस पॉइंट नेम है, यहाँ पर जाना है। Then access point name में जाने के बाद आपको यहाँ पर 3 डॉट मिलेगा, 3 डॉट पर जाना है। Then reset to default एक बार ऐसे क्लिक कर देना है। Then इतना करने के बाद यहाँ से आपको वापस आ जाना है, बैक आ जाना है। Then back आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर सर्च करना है। आपके सेटिंग में सर्च बार होगा, यहाँ पर सर्च करना है 5G। जैसे हम 5G search करते हैं तो हमारे सामने एक ऑप्शन यहाँ पर आ गया होगा टर्न ऑफ 5G। तो सिंपली यहाँ पर टर्न ऑफ 5G पर क्लिक करते हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे टर्न ऑफ 5G enable है, यानी कि यहाँ पर 5G जो है बंद है हमारे फ़ोन में इनडायरेक्टली रूप से। तो अगर हम वो सेटिंग कर भी देंगे फिर भी अगर इसको हम ऑफ नहीं करेंगे तो 5G नहीं चलेगा। तो सबसे पहले इसको हमको यहाँ से ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद हमको यहाँ से बैक आ जाना है। फ़ोन की सेटिंग क्लियर हो चुकी है। इसके बाद हम चलते हैं जियो एप्लीकेशन में। जियो एप्लीकेशन में आने के बाद सिंपली यहाँ पर एक मोबाइल यहाँ पर 5G करके ऑप्शन आ गया होगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक मोबाइल 5G यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो सिंपली हम इस मोबाइल 5G वाले ऑप्शन में क्लिक करते हैं। जैसे इस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आने के बाद सिंपली हमको थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है ऐसे। Then यहाँ पर हमको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, congratulation you have been upgraded to Jio welcome offer unlock true 5G now. Simply आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है।
जैसे हम गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक कुछ इस तरह का एक पॉपअप आएगा। यहाँ पर ऑटोमेटिकली यह चेकिंग करेगा। तो यहाँ पर आपको अपडेटेड पर क्लिक कर देना है। अपडेट ना हो, अगर आपने अपडेट नहीं किया अपने फ़ोन को तो एक बार अपडेट चेक कर लेना है। Then इसके बाद यहाँ पर I have updated पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे हैंडसेट 5G setting हमने कर ली है ऑलरेडी, लेकिन यहाँ पर 5G service available नहीं है। तो अगर यह 5G service available होगी तो ऑटोमेटिकली यह यहाँ पर डिटेक्ट कर लेगा। Then आपको यहाँ पर 5G welcome offer enjoy कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको सेटिंग करनी है। इतना करने के बाद सिंपली आप 5G use करने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और 5G इस्तेमाल कर सकते हैं।